नमस्कार दोस्तों, मैं Jacky Sankla स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको कि ईंटें कैसे बनती है, ईंट के बिजनेस के बारे में। इससे पहले दोस्तों इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो दोस्तों चलिए अपन शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करूँगा ईंटों के बिजनेस के बारे में कि ईंटें कैसे बनाई जाती हैं, कौन सी लोकेशन सेलेक्ट करना चाहिए, इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा, बनाने के तरीका क्या है, कितना प्रॉफिट होगा, रॉ मटेरियल क्या लगेगा, यानी कि कच्चा माल कौन कौन सा यूज़ होगा, इन सब चीज़ों के बारे में आज आपसे मैं बातें करूँगा। ठीक है, तो टोटली बिजनेस कैसे कर सकते हो और कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा और आप कितना प्रॉफिट कमा सकते हो, ठीक है, और बनाने की प्रोसेस क्या है, मैं इन सारे चीज़ों के बारे में आज बात करूँगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ लोकेशन। दोस्तों लोकेशन मतलब किसी भी सिटी के बाहर, यानी कि सिटी के नज़दीक होना चाहिए और सिटी के बाहर होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इसमें पूरा खुदा खुला मैदान चाहिए होता है। तो अगर खुला मैदान है और आपके पास स्पेस ज़्यादा है, यानी कि दो से तीन बीघा ज़मीन है, तो आप ईंट का भट्टा खोल सकते हो, ठीक है। वहाँ पे आपको सुखाने के लिए भी जगह चाहिएगी, मिट्टी रखने के लिए भी जगह जगह चाहिएगी और फिर आपको भट्टी लगाने के लिए भी जगह चाहिएगी, यानी कि ईंट को आप जब पकाओगे, ठीक है, और आपका जो भी ट्रैक्टर वाहन जो भी आएगा उन सब चीज़ों के लिए जगह चाहिएगी, इसलिए आपको दो से तीन बीघा ज़मीन की ज़रूरत रहेगी। अब मैं बात करता हूँ इन्वेस्टमेंट की। दोस्तों अगर मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूँ ईंट के भट्टे में, तो आपको मान लो आपकी ज़मीन तो खुद की होना चाहिए, ठीक है, लेकिन आपको मिट्टी खरीदनी पड़ेगी। मिट्टी हो सकता है आपके क्षेत्र में दस किलोमीटर दूर, पाँच किलोमीटर दूर मिलती हो, तो वहाँ से आपको उठा के लानी पड़ेगी। पाँच सौ से छः सौ रुपये में एक ट्राली पूरी ईंट मिट्टी की ट्राली आपको मिल जाएगी। पाँच सौ से छः सौ रुपये में आपको लाना है। उसमें करीबन आप तीन हज़ार की ईंट के आसपास आप बना सकते हो, ठीक है, एक ट्रॉली में। तो दोस्तों तीन हज़ार ईंट की अगर मैं कीमत मानूँ तो एक ईंट की कीमत पाँच रुपये में आज मार्केट में बिक रही है, पाँच से छः रुपये में। तो अपन मोटा मोटा पाँच रुपये लेते हैं, तो एक हज़ार ईंट की पाँच हज़ार। तो अगर एक ट्रॉली में अपन तीन हज़ार ईंट बना सकते हैं, तो तीन पंजे पंद्रह, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये की उस मिट्टी से ईंटें बन जाएगी और आप बेच पाओगे, ठीक है। तो उसमें अपने मोटा मोटा एक ईंट पे आप दो रुपये प्रॉफिट कमा सकते हो, ठीक है। तो देखा जाए तो तीन हज़ार ईंट पे आप दो रुपये, एक ईंट पे दो कमाओगे, तीन पे छः हज़ार रुपये, यानी कि एक ट्रॉली मिट्टी पे आप छः हज़ार रुपये मोटा मोटा कमा पाओगे, ठीक है। तो मैं अगर इन्वेस्टमेंट की बात करूँ तो आपको मिट्टी लगेगी और आपको अगर आप मशीन द्वारा करना चाहोगे तो फिर आपको ज़्यादा खर्चा बैठ जाएगा, ठीक है। एक तो होता है सांचे के थ्रू, सांचे के थ्रू मजदूर या लेबर जो भी अपने पास रखेंगे वो सांचे के थ्रू बना देगी, और एक मशीन के थ्रू बनता है, ठीक है। तो शुरुआत में आप सांचे के थ्रू ही बनाएं, जब आपके पास अच्छा पैसा हो जाए तब मशीन भी खरीद लीजिए, ठीक है। तो शुरुआत में जो आप ये वीडियो में देख रहे हो सांचा, ये इससे ईंटें बनाई जाती है, ठीक है। दोस्तों इन्वेस्टमेंट की बात की जाए तो तीन से चार लाख रुपए में आप आराम से इस बिज़नेस को शुरू कर सकते हो और पैसे लगा के आप इस बिज़नेस को एक्सपांड भी कर सकते हो, ठीक है। जितना पैसा लगाओगे उतना बिज़नेस आपका ये बढ़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको डेली लेबर को भी पैसे देने हैं, लेबर चार्ज भी कम से कम एक लेबर ढाई सौ से तीन सौ रुपये लेगी और आप तीन से चार लेबर आपको रखना पड़ेंगे, क्योंकि <clears throat> ईंटें आपको मार्केट में भी पहुंचानी रहेगी, ठीक है। आपको भट्टा भी चलाना रहेगा, बनानी भी रहेगी, सुखानी भी रहेगी, ठीक है। तो इसलिए आपको लेबर की ज़रूरत पड़ेगी ही सही, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, आपको मैंने प्रॉफिट और इन्वेस्टमेंट के बारे में बता दिया है। आपको प्रॉफिट करीबन एक ईंट पे आप दो रुपये आराम से कमा सकते हो। दिन की पंद्रह सौ से दो हज़ार ईंट भी आप अगर बनाते हो तो तीन से चार हज़ार रुपये आप आराम से कमा पाओगे पर डे के हिसाब से, ठीक है। इसके अलावा अगर अब मैं बनाने की प्रोसेस आपको बताता हूँ, ठीक है। रॉ मटेरियल की अगर बात की जाए तो रॉ मटेरियल में आपको मिट्टी लगेगी, ठीक है, और जो आ, खेती किसानी में जो भूसा निकलता है खेती में वो भी आपको थोड़ा बहुत मिलाना रहता है उसमें, ठीक है, ताकि ईंटें क्रैक्स न करे, ठीक है, सुखाने वक्त, ठीक है। जब अपन उसको उसको आग में जलाएंगे, उसको पकाएंगे, तब क्रैक न मारे ईंटी ईंटें, ठीक है, ईंट क्रैक न मारे, इसलिए अपन उसमें थोड़ा भूसा मिलाते हैं। दोस्तों अगर मैं रॉ मटेरियल की बात करूं तो मिट्टी, भूसा, पानी और सांचा और कोयला, बस इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है ईंट बनाने के लिए, ठीक है। बाकी प्रोसेस तो आपको मैं आगे बताऊंगा। दोस्तों अब मैं पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि ईंटें आखिर बनती कैसे है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले उसको अपन मिट्टी को लाते हैं, ठीक है, उसको फिर अपन गीला करते हैं। गीला करने के बाद उसको थोड़ा टाइट करते हैं, उसमें भूसा मिलाते हैं, उसको अच्छे से घोल लेते हैं, ठीक है। तो घोलना अपन मशीन के थ्रू भी घोल सकते हो और हाथ से भी घोलते हैं, ठीक है। फिर उसको थोड़ा अपन टाइट माल करते हैं, उसके बाद उसको सांचे में मिलाते हैं, ठीक है। अब सांचे में डालते हैं, सांचे में मतलब सैंड और वाटर मिला के उसको सांचे में डालते हैं। अब सांचे में डालने के बाद वो आयताकार यानी कि रेक्टेंगुलर शेप गेन कर लेता है, ठीक है। अब उस शेप का गेन करने के बाद ईंटों का शेप बन जाता है, उससे फिर वायर से कट करके उसको एकदम प्लेन करते हैं, ठीक है। भाई सांचे में अपन ने भर लिया, उसके बाद वायर से कट करके उसको एकदम प्लेन करते हैं। प्लेन करने के बाद अपनी ईंट कच्ची ईंट बन जाएगी, उसको फिर अपन सुखाएंगे, ठीक है। या तो धूप में सुखा दे या फिर <clears throat> ड्रायर ओवन करके आता है उसमें सिखा दे, ठीक है। तो अपन धूप में उसको सुखा देंगे ईंटों का ढेरा कर करके। ये आप जो देख रहे हो वीडियो में, ये ईंट सुखाई जा रही है, ठीक है। ईंट को सात से दस दिन तक सुखाते हैं, फिर आठ से दस दिन सुखाने के बाद ईंट को थोड़ा गर्म किया जाता है, ठीक है। वैसे तो 200 से 500 डिग्री तक किया जाता है, हज़ार डिग्री तक किया जाता है गर्म। उसके बाद फिर उसको हाई टेम्परेचर दिया जाता है, ठीक है, कोयले की मदद से, ठीक है। फिर कोयले का जो भट्टा चलता है उसकी मदद से उसको हाई टेम्परेचर दिया जाता है। जब ईंट अच्छी तरह पक जाती है फिर उसको ठंडा किया जाता है, ठीक है। फिर 48 से बहत्तर घंटे उसको ठंडा करते हैं और फिर पैके मतलब उसको फिर सप्लाई करके डिलीवरी कर देते हैं साइड पे जहाँ पर भी देना, देना होती है, ठीक है। इस प्रकार ये ईंटों का बनाने का प्रोसेस है। तो दोस्तों इसमें कोई लागत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ इसमें मजदूरी ज़्यादा लगती है, इसलिए इसमें थोड़ा सा खर्चा लगता है। बाकी बिजनेस बहुत बढ़िया है। अगर आपके पास जगह है, आपके पास लेबर है, आपके पास मिट्टी की अवेलेबल है आपके पास में, तो आप बिल्कुल इस बिजनेस को शुरू कर सकते हो और वो अच्छा मोटा पैसा कमा सकते हो। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। बहुत बहुत धन्यवाद।